आज हम ताज़ा हरी मेथी और आलू से बहुत ही टेस्टी पूरियाँ बनाकर तैयार करेंगे। ये पूरियाँ बहुत ही खस्ता, फूली फूली, बहुत टेस्टी बनकर तैयार होती है और ठंडी होने के बाद भी ये बहुत ही अच्छी लगती हैं। इसके साथ ही हम बहुत ही टेस्टी चटपटा सा रायता बनाएंगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम पूरियों का आटा लगाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर 2 कप गेहूं का आटा लिया है। साथ ही हमने एक चौथाई कप सूजी ली है। बारीक वाली सूजी लेना है, जो मोटी वाली सूजी होती है उसको मिक्सर में चलाकर पीस लीजिए तो वो बारीक हो जाएगी। जितना हमने आटा लिया है उसका एक चौथाई भाग सूजी लेनी है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, इससे पूरियों का कलर बहुत अच्छा आएगा। एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, आप इसकी जगह लाल मिर्च पाउडर भी ले सकते हो। आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच अजवाइन को हाथों से क्रश करके डाल दीजिए। अब हमने यहाँ लगभग एक चौथाई चम्मच गरम मसाला लिया है, एक चम्मच नमक लिया है। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हो। दो पिंच के करीब हींग डालेंगे और साथ ही दो टेबलस्पून तेल डालेंगे, इससे पूरियाँ सॉफ्ट बनती है। अब हमने यहाँ दो मीडियम साइज के उबले हुए आलू को कद्दूकस करके डाला है। कद्दूकस करके डालने से आलू के बड़े-बड़े चंक्स नहीं रहेंगे। मैंने 2 कप गेहूं के आटे के लिए दो मीडियम साइज के आलू लिए हैं। एक कप बारीक कटी हुई हरी मेथी है। मेथी को पहले हमने अच्छे से धो लिया था, सुखा लिया था और इसे एकदम बारीक बारीक काट लिया है। यदि हम मोटा-मोटा काटते हैं तो पूरियां फूलने में दिक्कत होती है। बारीक काट कर डालेंगे तो सारी पूरियां फूलेंगी। एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दी है और अब हमें सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए, हाथों से इस तरह से प्रेस करते हुए मिक्स कीजिएगा, क्योंकि हमने इसमें आलू वगैरह डाले हैं तो सारे अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। और ये लीजिए, हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका जो हम चपाती बनाते हैं उससे थोड़ा टाइट आटा लगाएंगे। तो पानी एकदम थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है, इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं लगने वाला है। फ्रेंड्स, यदि आपको रेसिपी अच्छी लग रही है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमने आटा लगाकर तैयार कर लिया है और अब हम इस पर एक चम्मच तेल डालेंगे और फिर से आटे को अच्छे से मसलते हुए चिकना बना लेंगे। ये देखिए, इस तरह से पंच देते हुए आटा लगाना है। आटा लगकर तैयार हो चुका है, आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हो। और अब हम इसे 15-20 मिनट के लिए ढककर रख देते हैं। आटे को रखे हुए 15 से 20 मिनट हो गए हैं। आटा अच्छे से सेट हो गया है। हम इसे फिर से एक बार गूंथ लेते हैं और अब हम इसमें से छोटी बड़ी जैसे भी आपको लोई बनानी है वैसे पेड़े तोड़ लीजिए। तो देखिए हमने जितना आटा लगाया है उसमें चार से पाँच लोगों का आराम से हो जाएगा। इसमें लगभग 24 से 25 पूरियां बनकर तैयार होंगी। तो चलिए अब हम इन पूरियों को बेल लेते हैं। पूरियां बेलने के लिए हमने लोई पर थोड़ा सा तेल लगाया है। तो बस अब इसे बेल लीजिए। बहुत पतली पूरियां मत बेलिएगा वरना पूरी फूलती नहीं है। तो देखिए इसी तरह से हम सारी पूरियां बेल लेंगे। अभी मैंने चार पूरियां तैयार की हैं, इन्हें हम फ्राई करते हैं। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रखा हुआ है। तेल में थोड़ा सा आटा डालकर देखेंगे, ये तुरंत ऊपर आ जाता है, मतलब तेल एकदम परफेक्ट गर्म है। पूरियां तलने के लिए तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। तो एक पूरी हम इसमें डाल देते हैं और अब हम झारे से इसे हल्के हल्के प्रेस करेंगे ताकि पूरी फूल जाएगी। और ये लीजिए, बहुत ही बढ़िया पूरी बनकर तैयार हो चुकी है। इसी तरह से हम सारी पूरियां तैयार करेंगे। ये पूरियां बहुत देर तक ऐसे ही फूली रहती हैं, बहुत ही खस्ता टेस्टी सॉफ्ट पूरियां बनकर तैयार होती हैं। इसी तरह से हम सारी पूरियां तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए हमने चार पूरियां तैयार कर ली है और मैं दिखाती हूँ, आपको देखने से ही पता लग जाएगा ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई है। ये देखिए, और इन पूरियों को आप बनाकर रख देते हैं और ठंडी खाते हैं तो भी बहुत ही बढ़िया लगती हैं। दही के साथ इंजॉय कीजिए या टमाटर की चटनी के साथ भी इन्हें इंजॉय कर सकते हैं। आप इसे ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में किसी में भी बना सकते हो। मैंने इसके साथ टमाटर ककड़ी का रायता बनाया था, तो इसके लिए मैंने एक कप ताज़ा दही लिया था, इसे मैंने पहले ही फेंट लिया है। इसमें हम एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ ककड़ी, एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। टमाटर के मैंने बीज हटा दिए थे। आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा चटपटा बन जाता है, और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम मैंने यहाँ चाट मसाला लिया है। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और बस इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। आप इसमें चाहे तो शुगर पाउडर भी डाल सकते हो। तो ये हमारा रायता बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, यदि आपको रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।